यूपी में काले कोट वालों ने सस्ते सुलभ न्याय का किया ऐलान। राजधानी lucknow में जुटे प्रदेश भर के हजारों वकील जंतर मंतर तक आंदोलन करने का बनाया मन, होकर रहेगा lucknow high court का विस्तार। जी हां, उत्तर प्रदेश में सस्ते सुलभ न्याय के लिए जंग का ऐलान खुद अधिवक्ताओं ने कर दिया है। एक दिसंबर को राजधानी lucknow में हजारों अधिवक्ताओं का जमावड़ा हुआ। तमाम जिलों से आए अधिवक्ताओं ने कहा, उत्तर प्रदेश में न्याय महंगा है, आम जनता को सस्ता सुलभ न्याय तभी मिलेगा जब lucknow high court का अधिकार बढ़ेगा। आपको बता दें कि अधिकार क्षेत्र को लेकर इलाहाबाद और lucknow high court के अधिवक्ता आमने सामने आ गए हैं। lucknow high court के अवध बार एसोसिएशन ने 1 दिसंबर को जंग का आगाज भी कर दिया है। अवध बार एसोसिएशन ने lucknow में महासम्मेलन कर साफ कर दिया है कि अब जंग दिल्ली के जंतर मंतर पर होगी। महासचिव मनोज मिश्रा ने कहा कि अब बंटवारा आधे आधे का होगा।
देखिए, साढ़े बत्तीस, साढ़े बत्तीस नहीं, यहाँ पे तैंतीस जिले दिए, साढ़े बत्तीस नहीं साढ़े पैंतीस, अब पैंतीस पैंतीस सत्तर होता है, साढ़े सैंतीस सैंतीस हुआ तो अड़तीस जनपद यहाँ दे दिया जाए और छत्तीस जनपद वहाँ दे दिया जाए, ये हमारी मांग रहेगी।
एक जनपद lucknow high court के हिस्से में ज़्यादा आना चाहिए।
बिल्कुल आना चाहिए, क्योंकि सत्तर वर्ष हम लोगों के साथ अन्याय हुआ है, तो अब हम, हम हमारे साथ न्याय तभी होगा। नियमता तो इस कि हमको उनसठ जिले दिए जाएं और उनको सोलह जिले दिए जाएं, लेकिन हम लोग मानवतापूर्ण बात करते हैं।
पांच जिले ज्यादा हैं। हाँ।
अवध बार एसोसिएशन हमेशा न्यायप्रिय बात करती है, इसलिए आधे आधे पे हम लोग मान जाएंगे।
वहीं अध्यक्ष आनंद मणि त्रिपाठी ने कहा, अधिकार की लड़ाई जंतर मंतर तक चलेगी।
देखिए, मांग पूरी नहीं होती है तो इसको और गति दिया जाएगा। हम लोग जंतर मंतर में भी धरना प्रदर्शन करेंगे, केंद्र सरकार से मांग करेंगे कि वो नोटिफिकेशन जारी करे और आधे आधे का बंटवारा करे। हम अन्याय अब नहीं सहेंगे।
महासम्मेलन में आए तमाम अधिवक्ताओं ने lucknow high court का अधिकार क्षेत्र बढ़ाने की वकालत की। अधिवक्ताओं ने मोदी योगी सरकार को चेतावनी भी दे डाली।
मांगे नहीं मानी गई यहाँ पर हम सब लोगों योगी सरकार को। हालांकि ये भारत सरकार का मामला है, योगी इसमें मान माने नगड़ हैं, ये अपनी रिपोर्टिंग नहीं करें। अगर ये अगर नहीं करते हैं तो इनको 2024 में ये तो मुश्किल लगता है कि इनको आने में।
फिलहाल lucknow high court का अधिकार क्षेत्र बढ़ाने का मुद्दा तूल पकड़ रहा है। अधिवक्ता चेतावनी दे रहे हैं, अगर high court lucknow के साथ न्याय नहीं हुआ तो 2024 लोकसभा चुनाव में मोदी योगी सरकार परिणाम भुगतने को तैयार रहें। Bureau report, NTTV Bharat.